अतिशेष शिक्षकों की सूची एजुकेशन पोर्टल में दे दी गई है, जिसे आप surplus teacher management system menu में चेक कर सकते हैं। अब यदि आपका नाम भी अतिशेष शिक्षक की सूची में आया है, तब क्या करना है इसे हम देखेंगे। साथ ही हम देखेंगे कि अतिशेष हो जाने के उपरांत शिक्षक कहाँ जाएँगे, इसकी पूरी जानकारी हम आज के वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि डीपीआई के द्वारा जो आदेश जारी किया गया है अतिशेष शिक्षकों के ट्रांसफर के संबंध में, जिसमें बताया गया कि अतिशेष शिक्षकों का जो चिन्हांकन है वो स्थानांतरण नीति की कंडिका तीन दशमलव दो के अनुसार किया गया है। अब स्थानांतरण नीति की तीन दशमलव दो जो कंडिका है, इसमें बताया गया, जैसे हम कंडिका देखते हैं, इसमें बताया गया कि शैक्षणिक संस्थाओं में संख्या व विषय मान से जैसी भी स्थिति हो अतिशेष शिक्षकों की गणना की जाएगी। जब अतिशेष शिक्षकों की गणना कर ली गई, अब इसमें कौन सा शिक्षक अतिशेष होगा इस संबंध में भी बताया गया, जिसमें बताया गया कि जो शिक्षक वर्तमान पदस्थापना वाली संस्था में सबसे ज्यादा समय से कार्यरत है वे अतिशेष की श्रेणी में आएँगे। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि वर्तमान पदस्थापना वाली संस्था में जो शिक्षक सीनियर है, यहाँ पर प्रथम नियुक्ति दिनांक की बात नहीं हो रही है, केवल बात है वर्तमान पदस्थापना वाली संस्था में जो भी शिक्षक सीनियर होगा वो अतिशेष की श्रेणी में आएँगे। तो इस प्रकार से अतिशेष शिक्षकों की गणना कर ली गई। अब जब अतिशेष शिक्षकों की सूची तैयार हुई है और एजुकेशन पोर्टल पर इसे दे दिया गया है तो आपको चेक कर लेना है। इसमें ऐसा नहीं है जैसे हम बात करें कि यदि किसी शाला में एक ही शिक्षक है तो वे भी एक बार जरूर चेक कर लें कहीं भी अतिशेष शिक्षक की श्रेणी में तो नहीं आ रहे हैं, क्योंकि पोर्टल में त्रुटि हो सकती है। जैसे मैंने एक स्कूल देखा जहां पर एक ही शिक्षक है और वो अतिशेष की श्रेणी में आ गए हैं, अतिशेष हैं। तो इस प्रकार से आपको चेक करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, कहीं आप अतिशेष की श्रेणी में तो नहीं आ रहे हैं। और यदि त्रुटिपूर्ण अतिशेष की श्रेणी में आप आ रहे हैं तो आप अपना आवेदन जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में दे सकते हैं। इस संबंध में भी इसमें निर्देश दिए गए हैं। जैसे हम देखें तो इसमें बताया गया कि सभी लोक सेवक अपनी जानकारियों को देखेंगे और यदि किसी प्रकार की सुधार की आवश्यकता हो तो तत्काल जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में दिनांक 5 फरवरी 2023 तक सूचित करेंगे। यहाँ पर जो तिथि है इसका विशेष ध्यान रखना है, 5 फरवरी 2023 तक जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में सूचना करना है। या तो आप संकुल के माध्यम से कर सकते हैं या फिर सीधे आप जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में भी अपना आवेदन दे सकते हैं। अब जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय के द्वारा एक सेल का गठन किया जाएगा और प्रतिदिन प्राप्त होने वाले आवेदनों का निराकरण उसी दिन किया जाकर पोर्टल पर भी अपडेट किया जाएगा। इसके बाद में हम देखें तो एक डेट और दी गई है 6 फरवरी 2023। 6 फरवरी 2023 को जो पोर्टल है वो लॉक कर दिया जाएगा और इसके बाद किसी भी प्रकार का सुधार किया जाना संभव नहीं होगा। तो हमें डेट का विशेष ध्यान रखना है। 5 फरवरी 2023 तक यदि त्रुटिपूर्ण हमारी जानकारी इसमें आई है तो हमें इसकी सूचना दे देना है।
और इसके बाद में 6 फरवरी को जो पोर्टल है वो लॉक हो जाएगा और इसमें सुधार नहीं हो पाएगा। तो इसे आप ज़रूर चेक कर लें। चेक करने के लिए इसे कैसे चेक करें, मोबाइल से कैसे चेक करना है, लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे चेक करना है, इसका वीडियो चैनल में अपलोड किया जा चुका है, तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लें। एक बार फिर से हम सरसरी तौर पर देख लेते हैं कि कैसे चेक करना है। चेक करने के लिए आपको एजुकेशन पोर्टल ओपन करना है और इसके मेन मेनू पर आपको क्लिक करना होगा। और इसमें क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि एक ऑप्शन दिया गया है surplus टीचर मैनेजमेंट सिस्टम, इसे आपको ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे तो एक नया पेज आएगा जहां पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें चौथा ऑप्शन दिया गया है surplus स्टेटस का। इसका जो सब ऑप्शन है district wise summary of surplus teacher, इस ऑप्शन को ओपन करके आपको चेक करना होगा कि पर्टिकुलर जिले में कुल कितने शिक्षक अतिशेष हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो प्रदेश के सभी जिलों के नाम आ जाएंगे। अब जिस जिले में आपको जानकारी चेक करना हो उस जिले पर आप क्लिक कर दें। जैसे आप जिले पर क्लिक करेंगे तो उस जिले में जितने विकासखंड हैं उन सभी विकासखंडों के नाम आ जाएंगे। अब इसके बाद जिस विकासखंड में आपको जानकारी चेक करना हो उस विकासखंड को क्लिक कर दें। जैसे ही आप विकासखंड को क्लिक करेंगे तो संबंधित विकासखंड में जितने स्कूल हैं उन सभी स्कूलों के नाम आ जाएंगे, जिसमें आप देखेंगे कि स्कूल का जो you dice code है वो दिया गया है, स्कूल का नाम है, स्कूल में कितने सैंक्शन पोस्ट है वो दिया गया है, वर्किंग पोस्ट कितनी है वो दी गई है और surplus_teachers कितने हैं इसकी संख्या लास्ट में दी गई है। जो अतिशेष शिक्षकों की संख्या है वो लास्ट में आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब इसमें चेक करना है कि संख्या लिखी हुई है तो वहाँ पर अतिशेष शिक्षक हैं और यदि जीरो है तो वहाँ पर अतिशेष शिक्षक नहीं है। तो एक बार आप अपने स्कूल के सामने चेक कर लें कहीं आपकी शाला में अतिशेष शिक्षक तो नहीं है, और यदि अतिशेष शिक्षक हैं तो इसे आप चेक कर लें कि त्रुटिपूर्ण अंकित तो नहीं हो गया है पोर्टल में, क्योंकि पोर्टल में त्रुटि हो सकती है, अभी इसमें सुधार की संभावना है, इसमें सुधार हो सकता है हमारे द्वारा दिए गए आवेदन से। और यदि आपकी जानकारी इसमें सही है और आप सही में अतिशेष की श्रेणी में आ रहे हैं तो इसके उपरांत कहाँ जाएंगे, इसे भी हम देख लेते हैं। इसका उल्लेख स्थानांतरण नीति का जो आदेश है इसकी कुछ कंडिकाओं में दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि जो अतिशेष शिक्षक हैं इनका स्थानांतरण कैसे होगा। चूँकि अतिशेष शिक्षकों का आगामी समय में जो स्थानांतरण होगा वो ऑनलाइन ही होगा, और यदि किसी कारणवश ऑनलाइन प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं तब इसके लिए भी इसमें बताया गया है कि ऐसे शिक्षकों का प्रशासनिक स्थानांतरण शिक्षक विहीन अथवा शिक्षकों की कमी वाली संस्थाओं में किया जाएगा। इसके अतिरिक्त अन्य और भी बिंदु इसमें दिए गए हैं जिसके आधार पर जो अतिशेष शिक्षक हैं उनका ट्रांसफर किया जाएगा। तो आगामी समय में जो स्थानांतरण है ऑनलाइन होंगे और ऑनलाइन प्रक्रिया में जो अतिशेष शिक्षक हैं वे भाग लेंगे, अपना आवेदन करेंगे और उनकी पसंद की जगह में उनका स्थानांतरण कर दिया जाएगा। और यदि ऑनलाइन प्रक्रिया में भाग नहीं लेते हैं तब उनका प्रशासनिक स्थानांतरण भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार से सबसे पहले तो आपको चेक कर लेना है एजुकेशन पोर्टल में जो surplus_teachers मैनेजमेंट सिस्टम वाला मेनू है, इस पर जाकर चेक कर लेना है कहीं आप अतिशेष तो नहीं है। और यदि आप अतिशेष हैं तो चेक कर लें कि त्रुटिपूर्ण अंकित तो नहीं हो गया है, और यदि त्रुटिपूर्ण अंकित है तब इसका आवेदन आप 5 फरवरी 2023 तक जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय में दे सकते हैं अपने संकुल के माध्यम से या सीधे भी, या फिर सही जानकारी है तब इसके उपरांत आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा ट्रांसफ़र के लिए, जिसकी अलग से जो डेट है वो निर्धारित की जाएगी।
ये थी अतिशेष शिक्षकों के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारियों के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।